हेलो बच्चों, good evening to all. This is your very own pen physician and biology guru doctor Anshuman Agarwal once again. तो बच्चों स्टार्ट करते हैं हमारा एक और लेक्चर। हमारी जर्नी लगातार कंटिन्यू हम करते जा रहे हैं और हमारा टारगेट क्या है, मंजिल क्या है बच्चों, कि हमें neet तेईस को, जिन बच्चों का ये पहला अटेम्प्ट है वो तो भाई पहले अटेम्प्ट में क्रैक करें। मैंने भी फर्स्ट अटेम्प्ट में neet को क्रैक किया था ऑल इंडिया रैंक एक सौ छियानवे के साथ बच्चों। तो ये जो मिथ है कि भाई हम पहली बात तो कि फर्स्ट अटेम्प्ट में neet करना आ, को क्रैक करना इतना आसान नहीं होता, क्रैक कर भी लोगे तो अच्छी रैंक नहीं आएगी, पीछे का मेडिकल कॉलेज मिलेगा, सब बकवास है बच्चों। मैंने तब क्रैक करा था एक अटेम्प्ट में जब इतनी कोचिंग फैसिलिटीज नहीं थी, इतने सारे प्लेटफॉर्म्स नहीं थे, कुछ नहीं था बच्चों। About twenty years from now, मतलब यदि हम बीस साल पहले जाएं बच्चों तो आप सोच सकते हो कि क्या चीज़ें रही होगी उस वक्त। यदि उस वक्त हम कर सकते थे तो आप लोग क्यों नहीं कर सकते हो बच्चों? बिल्कुल कर सकते हो। आपको तो इतने सारे रिसोर्सेज बिल्कुल रेडीमेड मिल रहे हैं, सब कुछ हम थाल पर सजा के आपको दे रहे हैं, और उसके बावजूद भी यदि आप एक्सक्यूजेस दो फिर वो अच्छी बात नहीं है बच्चों। तो अब एक्सक्यूजेस नहीं देने हैं, प्रोक्रेस्टिनेशन को साथ में रख दो बच्चों बिल्कुल, और पूरी ताकत से, पूरी ईमानदारी से सौ प्रतिशत हमें अपना देना है अपनी प्रिपरेशन को, ताकि हमारा जो डॉक्टर बनने का ड्रीम है वो इसी अटेम्प्ट में पूरा हो। कौन सा चैप्टर चल रहा है बच्चों? अभी दो तीन चैप्टर्स हम पैरेलल में लेकर चल रहे हैं। ह्यूमन फिजियोलॉजी के चैप्टर्स चल रहे हैं जिसमें चार चैप्टर्स हमने कंप्लीट कर लिए हैं, digestion, breathing, body fluids, locomotion और न्यूरल कंट्रोल अभी चल रहा है बच्चों, जिसमें हमने पूरी जो नर्वस टिश्यू का स्ट्रक्चर है, फिजियोलॉजी है, वो सारी कंप्लीट कर ली थी। सी एन एस के बारे में हमने पढ़ लिया था, उसमें ब्रेन का पूरा स्ट्रक्चर फंक्शन हमने देख लिया था। उसके बाद हम देखेंगे केमिकल कोऑर्डिनेशन और एक्सक्रीटरी सिस्टम। तो एक तरफ ह्यूमन फिजियोलॉजी हम खत्म करने जा रहे हैं बिफोर फिफ्टींथ ऑफ फेब। फिर एक और यूनिट जो हमने स्टार्ट कर दी है प्लांट फिजियोलॉजी, रेस्पिरेशन वाला चैप्टर हम कंप्लीट कर चुके हैं, फोटोसिंथेसिस चल रहा है और आज उसी का थर्ड लेक्चर है बच्चों, ठीक है। और साथ में जेनेटिक्स वाली यूनिट भी हम पैरेलल में लेकर चल रहे हैं। एवोल्यूशन हमने खत्म कर लिया है, प्रिंसिपल्स ऑफ इनहेरिटेंस हमने खत्म कर लिया है बच्चों, मॉलिक्यूलर बेसिस अब स्टार्ट होने वाला है। क्लियर है? तो इसी तरह से हमारी जर्नी आगे बढ़ती रहेगी और हमने जो टारगेट लिया है कि हमें neet इस बार क्रैक करना है, चाहे वो हमारा पहला अटेम्प्ट हो, दूसरा, कोई सा भी अटेम्प्ट हो, इसके बाद हमें अटेम्प्ट देने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए और नहीं पड़ेगी। उसके लिए करना क्या है बच्चों, आपको neet Biology में कम से कम तीन सौ चालीस प्लस का टारगेट लेकर चलना होगा, कम से कम। अब ये मिनिमम हो गया है भाई एक तरीके से, क्योंकि कट ऑफ बहुत ज्यादा जा रही है और मेन स्कोरिंग आपकी बायोलॉजी में ही हो पाती सबसे ज्यादा स्कोरिंग बच्चों। और तीन सौ चालीस प्लस यदि स्कोर करना है तो एक जो रियलिटी है वो मैं आपको और बता देता हूँ, आंखें खोल देता हूँ आप लोगों की। आप लोग क्या सोचते हो कि सिर्फ एन सी ई आर टी को हम लाइन बाय लाइन पढ़ जाएं पूरी, तो that is more than sufficient to score three forty plus, लेकिन ये गलत है बेटा।
एनसीईआरटी को घोट कर, घोटनी है वो तो पढ़नी ही है, उसमें कोई डाउट नहीं है, है ना। वो हमारी बिल्कुल हम कह सकते हैं रिलीजियस बुक है, होली बुक है, वो वही कुरान है, वही गीता है, वही बाइबल है, सब कुछ है। बात यह है बच्चों कि हम एनसीईआरटी को पूरा घोट भी लेंगे तो भी हम तीन सौ के आसपास अटक जाएंगे। यदि हमें तीन सौ से तीन सौ चालीस प्लस पहुंचना है तो उसके लिए वो आठ दस जो ट्विस्टेड क्वेश्चंस आते हैं, थोड़े से कॉम्प्लिकेटेड, एक घुमा फिरा कर जो क्वेश्चंस आते हैं, जो लगते तो ऐसे ही कि भी एनसीईआरटी से पूछे गए, लेकिन सिर्फ एनसीईआरटी की इंफॉर्मेशन से निकाल नहीं पाते हैं हम, उनको भी हमें सही करके आना होगा। और उनको करने के लिए कुछ पर्टिकुलर यूनिट्स जिनको अभी मैं चला के रखे हुए हूँ बच्चों, human physiology, plant physiology, genetics वाली यूनिट, रिप्रोडक्शन वाली यूनिट, ये तीन चार यूनिट्स ऐसी है जिनमें आपको डिटेल्ड इंफॉर्मेशन, कंसेप्चुअल नॉलेज होना बहुत जरूरी है। और इसीलिए प्रायोरिटी पे हमने इनको इस तरह से इतना डिटेल में लेकर चले हुए हैं। यहाँ पर एनसीईआरटी से तो हम लाइन बाय लाइन आपको सारे चैप्टर्स करवा ही रहे हैं पैरेलल में बच्चों, ठीक है। तो ये कुछ यूनिट्स में करीब करीब हम कह सकते हैं पंद्रह से बीस चैप्टर्स ऐसे हैं आउट ऑफ थर्टी एट जहां पर आपको डिटेल्ड एंड कंसेप्चुअल नॉलेज होना जरूरी है। फिर बच्चों आपका जो डॉक्टर बनने का सपना है वो दूर नहीं है और वो डेफिनेटली पूरा हो जाएगा। जो बच्चे मेरे साथ मिलकर अपनी neet बायोलॉजी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं, मैं बता दूं बच्चों, ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ और सिर्फ पढ़ाता हूं, मैं एक वर्किंग डॉक्टर हूं, not only M B B S but मैंने एम डी भी करी और उन डॉक्टरों में से नहीं हूं जिन्होंने डॉक्टरी छोड़कर प्योरली टीचिंग ले ली है बच्चों, है ना, क्योंकि उससे फिर एक सीट खराब होती है। आपके ऊपर गवर्नमेंट करोड़ों रुपए खर्च करती है जब आपको डॉक्टर बनाती है। और मैंने काफ़ी ऐसे टीचर्स देखे हैं बच्चों, उनके लिए ऐसा कुछ नहीं कि मैं कुछ गलत सोच रहा हूँ, अच्छी बात है, पढ़ा रहे हैं, पढ़ाना ही चाहिए, मेरे को भी शौक है पढ़ाने का, लेकिन बात इतनी सी कि यदि आपने एम बी बी एस करी है तो फिर अपने मेडिकल के प्रोफेशन को पूरी तरह से ना छोड़ें, है ना। तो बच्चों मैंने एम बी बी एस करी, एम डी करी और एज ए डॉक्टर वर्क करने के साथ साथ पिछले ग्यारह सालों से आउट ऑफ my passion, मुझे शौक है बच्चों आपको पढ़ाने का। मैं चाहता हूं कि आप लोगों का ड्रीम भी पूरा हो डॉक्टर बनने का, एक अच्छा कंटेंट आपको मिला और उसके लिए अफोर्डेबिलिटी मुश्किल ना हो, इसीलिए आपको पढ़ा रहा हूं और आगे भी पढ़ाता रहूंगा, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बच्चों। आप लोग यदि जुड़ना चाहते हो मेरे साथ, अपनी तैयारी करना चाहते हो neet बायोलॉजी की, तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, Soching education by doctor Anshuman Agarwal. दूसरा काम क्या करना है बच्चों, आप ही की मदद के लिए हमने बायोलॉजी प्रिपरेशन ऐप भी इस साल लॉन्च कर दी थी। soching इसका नाम है बच्चों, S O C H I N G. Play Store से इसको डाउनलोड कर लो, अपने आप को एनरोल कर लो। यहाँ पर आपको बायोलॉजी की कंप्लीट प्रिपरेशन मिल जाएगी, सब कुछ मिल जाएगा, चाहे वो ऑनलाइन टेस्ट हो बच्चों, चाहे वो डाउनलोडेबल हैंड रिटन नोट्स। में सारे नोट्स आपके लिए अपने हाथ से बनाता हूँ और ये सारे नोट्स आपको डाउनलोडेबल फॉर्म में इस ऐप के ऊपर मिल जाएंगे। दो बैचेस वहाँ पर आपको मिलेंगे बच्चों, एक जोश है जो इलेवंथ वाले स्टूडेंट्स का है, तो यदि आप इलेवंथ में हो तो इलेवंथ की सारे जो नोट्स हैं, कंटेंट है, एवरीथिंग, टेस्ट पेपर, सब कुछ वहाँ मिल जाएगा आपको। और यदि आप ट्वेल्थ में हो या ड्रॉपर्स हो तो आपके लिए जुनून बैच है बच्चों। तीसरा काम, यदि आपको कोई भी डाउट आता है बायोलॉजी में, आप मुझसे डाउट पूछना चाहते हो, कनेक्ट होना चाहते हो, तो टेलीग्राम ग्रुप का लिंक हर वीडियो के डिस्क्रिप्शन में प्लस ऐप के डैशबोर्ड पे भी आपको मिल जाएगा, वहां से आप मुझसे कनेक्ट कर सकते हो। एक और इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगा बच्चों, हमने जो लास्ट वीक है वहां पर एक और सीरीज स्टार्ट कर दी है चैनल पे, जिसमें हर चैप्टर के हम मोस्ट इंपॉर्टेंट पच्चीस एमसीक्यूज को डिस्कस कर रहे हैं, जिसमें ऑलमोस्ट पूरा चैप्टर हम डिस्कस कर लेते हैं, रिवाइज कर लेते हैं। दो चैप्टर्स हम कंप्लीट कर चुके हैं, डाइजेशन एंड ब्रीदिंग। कल सुबह, कल रिपब्लिक डे, एडवांस में हैप्पी रिपब्लिक डे, कल सुबह आठ बजे तीसरा सेशन है बच्चों। It will be a live session जहां पर हम डिस्कशन करने वाले हैं twenty five most important, super most important questions of body fluids and circulation. और ये टाइम बाउंड क्वेश्चन प्रैक्टिस होती है। यहाँ पर not only हम पूरा चैप्टर रिवाइज करते हैं in the form of questions, but आपको मैं कैसे स्पीड के साथ क्वेश्चंस निकाले जाते हैं, कैसे अप्रोच किए जाते हैं, वो भी उस सेशन में बताता हूं बच्चों। तो उसको ज्वाइन करना ना भूलें, चैनल के ऊपर उसका लिंक लाइव कर दिया गया है। ठीक है बच्चों, तो स्टार्ट करते हैं आज का लेक्चर। हेलो, तो सभी बच्चों को एक बार वापस से गुड इवनिंग, हेलो, हाय। तो आज का जो लेक्चर है, इसके पहले जो दो लेक्चर्स हुए उसमें हमने एक इंट्रोडक्टरी पार्ट ऑफ फोटोसिंथेसिस देखा था कि एक्चुअली फोटोसिंथेसिस है क्या। वहां पर हमने एनऑक्सीजेनिक ऑक्सीजेनिक फोटोसिंथेसिस की भी बात करी थी बच्चों। और जो लास्ट लेक्चर था उसमें हमने उन सारे एक्सपेरिमेंट्स के बारे में बात करी थी जो फोटोसिंथेसिस के बारे में हमारी अंडरस्टैंडिंग को इंक्रीज करते हैं। जैसे हमने देखा था कि भाई जो एसेंशियल फैक्टर्स है फोटोसिंथेसिस के लिए, आप कैसे प्रूव करो कि वो एसेंशियल है, कैसे साइंस चलती है, है ना, what why how पे ही सारी साइंस चलती है बच्चों। वहां पर हमने देखा था कार्बन डाइऑक्साइड के एसेंशियलिटी के लिए एक्सपेरिमेंट, सनलाइट की एसेंशियलिटी को प्रूव करने के लिए एक्सपेरिमेंट बच्चों। ये सारी चीजें हम लास्ट लेक्चर में कंप्लीट कर चुके हैं। ठीक, अब आज का जो लेक्चर है बच्चों उसमें हम देखेंगे कि एक तो फोटोसिंथेसिस की साइट क्या है, कहां पर यह होता है। ये वैसे आप सब जानते हो, सिक्स क्लास से पढ़ना स्टार्ट कर देते हो बच्चों। क्लोरोप्लास्ट जो हमारे सेल ऑर्गेनल्स होते हैं प्लांट्स के अंदर, वहां पर ये होता है। ठीक है, उसके लिए क्यों वहीं पर क्यों हो रहा है, क्योंकि इसके लिए जो जरूरी पिगमेंट होता है क्लोरोफिल, उसकी लोकेशन वही होती है बच्चों। तो एक तो हम क्लोरोप्लास्ट के बारे में यहाँ पर देखेंगे, जो आप सेल बायोलॉजी में भी पढ़ लेते हो, तो यहाँ पर बहुत ज्यादा अभी डिटेलिंग में नहीं जाएंगे क्लोरोप्लास्ट की, हम एक ब्रीफ जितना इस चैप्टर में रिक्वायर्ड है वो देखेंगे। उसके बाद बच्चों कौन कौन से पिगमेंट्स फोटोसिंथेसिस में पार्टिसिपेट करते हैं उसके बारे में भी यहाँ पर आज के लेक्चर में हम देखेंगे, चाहे वो क्लोरोफिल्स की बात हो, फिर कैरोटिनॉइड्स का क्या रोल होता है बच्चों, तो ये सारी चीजें, फाइकोबिलिन्स का क्या रोल होता है, तो ये सारी चीजें आज के लेक्चर में कंप्लीट हो जाएगी। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले where does photosynthesis take place, कहां पर होता है बच्चों? तो photosynthesis takes place in the green leaves of plants as well as in other green parts of the plants. अच्छा, एक और बात बता देता हूं वापस से, आप लोगों को याद रहे नहीं रहे, कुछ बच्चे नए भी हैं, कि भाई यदि आप इन नोट्स को डाउनलोड करना चाहते हो तो ऐप पे आप जाकर जोश बैच, यदि आप इलेवंथ में हैं, जुनून ट्वेल्थ या ड्रॉपर्स हैं, तो उसमें एनरोल कर सकते हो। वहां पर एनरोल करने के बाद आप इन नोट्स को डाउनलोड कर सकते हो बच्चों। और बाकी लेक्चर्स तो फ्री ऑफ कॉस्ट सभी को अवेलेबल हैं ही, इसमें तो कोई दिक्कत है ही नहीं। ठीक, तो एक जो क्वेश्चन यहां से बनता है वो क्या बनता है कि क्या फोटोसिंथेसिस सिर्फ और सिर्फ ग्रीन लीव्स में ही होता है या हरी पत्तियों के अलावा प्लांट के दूसरे पार्ट्स में भी होता है? तो बिल्कुल होता है। जहां जहां पर भी आपको प्लांट या ट्री के अंदर ग्रीन पार्ट्स मिलेंगे वहां पर आपको फोटोसिंथेसिस भी मिलेगा, क्योंकि जहां पर ग्रीन पार्ट्स है वहां पर क्लोरोफिल पिगमेंट है, वहां पर क्लोरोप्लास्ट है, which are the site of photosynthesis बच्चों। ठीक है, तो पहला क्वेश्चन यहां से निकल जाता है हमारा। फिर a large number of chloroplast are present in the mesophyll cells of leaves. आपसे लोकेशन ऑफ क्लोरोप्लास्ट पूछी जाएगी कि भाई कौन सी सेल्स में मेनली ये पाए जाते हैं, तो लीव्स की मेसोफिल सेल्स के अंदर हमें क्लोरोप्लास्ट देखने को मिलते हैं बच्चों। The chloroplasts align themselves along the walls of the mesophyll cells such that they get the optimum quantity of incident light. ये N C E R T की लाइन है, बट N C E R T ने इसको प्रॉपरली एंड डिटेल में एक्सप्लेन नहीं कर रखा। जैसा भी मैंने थोड़ी देर पहले बोला था कि सिर्फ और सिर्फ N C E R T पढ़ के हम रह जाते हैं तो इन्फॉर्मेशन आधी अधूरी रह जाती है बहुत सारी चीजों में, और फिर जो वहां से डिटेल्ड क्वेश्चन आ जाता है तो हम उसको नहीं निकाल पाते हैं। तो इस लाइन का मतलब क्या है? देखो, क्लोरोप्लास्ट का जो अलाइनमेंट अरेंजमेंट होता है मेसोफिल सेल्स के अंदर वो टाइम टू टाइम चेंज होता रहता है, और वो किस पे डिपेंड करेगा कि जो लाइट गिर रही है लीव्स के ऊपर या मेसोफिल सेल्स के ऊपर वो कितनी ज्यादा है बच्चों। बहुत ज्यादा हाई लाइट इंटेंसिटी है तो फिर वहां पर जरूरत से ज्यादा लाइट एब्जॉर्ब करने में भी नुकसान होता है बच्चों। फोटोसिंथेसिस का कैसे होता है वो हम आगे देखेंगे, फोटो ऑक्सीडेशन की हम बात करते हैं, बहुत सारी चीजें भी आगे आएगी। तो वो नुकसान को यदि अवॉइड करना है तो एक ऑप्टिमम, ऑप्टिमम का मतलब होता है ना ज्यादा ना कम, जितनी जरूरी है उतनी लाइट ही क्लोरोप्लास्ट एब्जॉर्ब करें, तो एक सही रेट से जितना जरूरी है उतना ही फोटोसिंथेसिस होगा, नुकसान नहीं होगा, मैक्सिमम एफिशिएंसी निकलेगी बच्चों। तो वो कैसे होता है, जब भी हाई लाइट इंटेंसिटी होती है तो क्या करते हैं ये क्लोरोप्लास्ट अपने आप को, ये लाइट रेज आ रही है बच्चों, है ना, ये इंसिडेंट लाइट है, तो यदि इंसिडेंट लाइट की इंटेंसिटी बहुत ज्यादा है, लाइट जरूरत से ज्यादा है, तो उस वक्त क्लोरोप्लास्ट अपने आप को लाइट जिस डायरेक्शन से आ रही है उसके पैरेलल अरेंज कर लेंगे, इंसिडेंट लाइट के पैरेलल अरेंज कर लेते हैं बच्चों। अब यदि ये अपने आप को पैरेलल अरेंज कर लेंगे यहां पर तो होगा क्या, कुछ लाइट तो ये एब्जॉर्ब करेंगे लेकिन कुछ लाइट इनके बीच में से निकल जाएगी अनयूज्ड। तो इसकी मदद से इन्होंने क्या करा, जो एक्सेस अमाउंट ऑफ लाइट था उसको एक तरह से अवॉइड कर दिया है, उसको एब्जॉर्ब नहीं करा है बच्चों। ये जो अरेंजमेंट होता है जहां पर क्लोरोप्लास्ट अपने आप को इंसिडेंट लाइट रेस के पैरेलल अरेंज करते हैं, this is known as peristrophe. क्या कहते हैं इसको बच्चों अपन, पेरास्ट्रोफे अरेंजमेंट कहते हैं, parallel to the incident light. ठीक, तो पेरा से पेरा आप याद रख सकते हो, इससे आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। ठीक है, यदि लाइट इंटेंसिटी काफी कम है, जरूरत से कम लाइट आ रही है, तो फिर वहां पर कुछ इस तरह का अरेंजमेंट होना चाहिए क्लोरोप्लास्ट का कि मैक्सिमम से मैक्सिमम लाइट को वो एब्जॉर्ब कर सके। और उसके लिए बच्चों फिर वो क्या करते हैं, वो इंसिडेंट लाइट रेस के परपेंडिकुलर अरेंज हो जाते हैं। लाइट रेज ऐसा आ रही है, क्लोरोप्लास्ट उसके परपेंडिकुलर अरेंज हो जाएगा, तो पूरी की पूरी लाइट वो एब्जॉर्ब कर लेगा, इसको जाने नहीं देगा। ठीक है, इस तरह का अरेंजमेंट जो लो लाइट इंटेंसिटी में मिलता है, जहां पर क्लोरोप्लास्ट अपने आप को perpendicular to the incident light arrange करते हैं, this is known as epistrophe बच्चों। पेरा से पैरेलल याद रखेंगे पेरास्ट्रोफे, और परपेंडिकुलर में एपिस्ट्रोफे।
यदि लाइट इंटेंसिटी मॉडरेट है, ना ज्यादा ना कम, भाई जितनी जरूरत है उतनी ही है, तो वहां रैंडम अरेंजमेंट देखने को मिलता है आपका। कुछ परपेंडिकुलर भी होंगे, कुछ पैरेलल भी होंगे, कुछ ऑब्लिक भी होंगे, मतलब अपने हिसाब से, उसमें ऐसा कुछ नहीं कोई स्पेसिफिक कि हाँ कि इतने परपेंडिकुलर इतने पैरेलल नहीं, ठीक है। तो रैंडम अरेंजमेंट देखने को मिलता है, and that random arrangement of chloroplast is known as what, apostrophe arrangement. तो पेरास्ट्रोफे, एपिस्ट्रोफे एंड अपोस्ट्रोफे तीन तरह का अरेंजमेंट देखने को मिलेगा according to the light intensity. बहुत ज्यादा है तो पेरास्ट्रोफे, बहुत कम है तो एपिस्ट्रोफे, और यदि मॉडरेट लाइट इंटेंसिटी है बच्चों then the arrangement will be apostrophe, ठीक। उसके बाद जो साइट ऑफ फोटोसिंथेसिस है क्लोरोप्लास्ट, जो आपको मेसोफिल सेल्स में मिलेंगे बच्चों, पत्तियों की लीव्स की, उनका स्ट्रक्चर आपसे पूछा जा सकता है। यदि उनके स्ट्रक्चर की हम बात करें बच्चों तो दो चीजें, ये हम सेल बायोलॉजी में भी पढ़ते हैं तो एक तरह से जस्ट रिवीजन कर रहे हैं उस चीज का हम। तो एक तो मेम्ब्रेनस सिस्टम मिलता है जिसमें आपको थाइलोकोइड्स के स्टैक्स मिलते हैं। थाइलोकोइड्स बच्चों membrane bound bag like structures होते हैं, सेक लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, उनको आप लेमिले भी कह सकते हो, थाइलोकोइड्स भी कह सकते हो, जिनके अंदर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स होते हैं। और जैसे सिक्के होते हैं ना, कॉइन्स की तरह एक के ऊपर एक ही अरेंज्ड होते हैं। इनका जो एक कंप्लीट स्टैक हम कह सकते हैं उसको हम कहते हैं ग्रेनम, प्लूरल होता है ग्रेना बच्चों, ठीक है। और ये जो ग्रेना होते हैं ये भी आपस में एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं। एन सी ई आर टी का डायग्राम मैं आपके लिए लेकर आया हूं बच्चों। तो यहां पर आप देख सकते हो बच्चों, जैसे ये एक ग्रेनम है, इस ग्रेनम में आप देख सकते हो बहुत सारे बैग लाइक स्ट्रक्चर्स हैं बच्चों, लेयर लेयर्स प्रेजेंट है। लेयर्स के लिए हम लेमिला वर्ड यूज करते हैं। तो बहुत सारे लेमिले या membrane bound bag like structures है जिनको हम थाइलाकोइड्स कहते हैं या लेमिले कहते हैं, और ये सब मिलकर एक ग्रेनम बना रहे हैं। यहाँ पर ये दूसरा ग्रेनम है बच्चों, है ना, यहाँ पर ये तीसरा ग्रेनम है। तो ये जो थाइलाकोइड्स इन ग्रेना में इनको हम ग्रेना लेमिले कहते हैं। इसके साथ साथ बच्चों ये आप देख सकते हो कि जितने भी ग्रेना है ये आपस में भी कनेक्टेड हैं। कुछ bag like structures, tube like structures इनको भी आपस में कनेक्ट कर रहे हैं। और ये जो membrane bound tube like structures in grana को कनेक्ट कर रहे हैं, these are known as stromal lamellae. क्या कहेंगे बच्चों हम इनको? देखो यहाँ पर ये एरो जो है यहाँ पर जा रहा है, these are known as stromal lamellae, ये these are stromal lamellae. Clear है? तो ग्रेना, स्टेक्स ऑफ थाइलाकोइड्स और लेमिले, फिर ग्रेना को इंटरकनेक्ट करने वाले जो लेमिला होते हैं उनको हम स्ट्रोमल लेमिले कहते हैं बच्चों। डबल मेम्ब्रेन बाउंड स्ट्रक्चर है क्लोरोप्लास्ट, एक आउटर मेम्ब्रेन होती है, एक इनर मेम्ब्रेन होती है। जो ग्राउंड सब्सटेंस होता है, जो मैट्रिक्स होती है बच्चों क्लोरोप्लास्ट की, उसको आप या तो स्ट्रोमा कह सकते हो या मैट्रिक्स कह सकते हो या ग्राउंड सब्सटेंस कह सकते हो। So this is the stroma, जो बीच का पार्ट है जिसमें ये सारे थाइलाकोइड्स, ग्रेना, स्ट्रोमा, लेमिले पड़े हुए हैं। ये क्या होगी बच्चों? This will be called as stroma और the matrix. एक तरीके से खीर में जो चावल है वो चावल तो क्या है, राइस जो होते हैं खीर में, वो तो बच्चों आपके ग्रेना एंड स्ट्रोमा लेमिले हो गए। और जो मिल्क वाला पार्ट होता है that is the stroma, that is the matrix of the chloroplast. और इस मैट्रिक्स के अंदर आपको दूसरे सेल जो यहाँ पर है कि जो प्रोटीन हमें पता है कि सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेल्स के अंदर आती है बच्चों plastid as well as mitochondria, तो एक और ऑर्गेनेल्स हमें इसके अंदर देखने को मिलेगी। एक्चुअली अपने आप में एक सेल ऑर्गेनेल है, तो राइबोसोम्स, प्रोटीन सिंथेसिस हमें पता है कि प्लास्टिड्स के अंदर, क्लोरोप्लास्ट के अंदर हो सकता है बच्चों। तो एक तो राइबोसोम्स की प्रेजेंस यहाँ पर हमें पता होनी चाहिए। मैं आपको कई बार बोल चुका हूँ, हर लेक्चर में बोलता हूँ, जितने भी एन सी ई आर टी के डायग्राम्स हैं बच्चों उन सभी के बारे में हमें अच्छे से पूरी चीजें याद होनी चाहिए, हर एक लेबलिंग, किस चीज को उस डायग्राम में क्या लेबल कर रखा है, कौन सा एरो कहां जा रहा है, ये आपको याद होना चाहिए। क्यों? यदि neet के अंदर कोई भी डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन आएगा तो वहां पर जो डायग्राम उठाया जाएगा बच्चों वो एनसीईआरटी से ही उठाया जाएगा। इसके अलावा आपको क्लोरोप्लास्ट के अंदर स्टार्च ग्रेन्यूल्स और लिपिड ड्रॉपलेट्स भी देखने को मिलेगी। अब जो ग्रेना एंड स्ट्रोमा लेमिले हैं बच्चों, ये मिलकर मेम्ब्रेनस सिस्टम बनाते हैं और इसके अलावा मैट्रिक्स वाला पार्ट है। और क्यों हम यहाँ पर इसके बारे में भी डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि जब हम आगे फोटोसिंथेसिस में पढ़ेंगे तो हम मेनली दो पार्ट्स में फोटोसिंथेटिक प्रोसेस को पढ़ेंगे, एक लाइट रिएक्शन और दूसरा डार्क रिएक्शन। और यहाँ पर भी एक प्रॉपर डिवीजन ऑफ लेबर हो रखा है कि हाँ कि भाई कौन से पार्ट्स में लाइट रिएक्शन होगा और कौन से पार्ट में डार्क रिएक्शन होगा बच्चों। तो जो मेम्ब्रेनस सिस्टम है, grana and the stroma lamellae, यहाँ पर लाइट रिएक्शन देखने को मिलता है। लाइट रिएक्शन को क्यों लाइट रिएक्शन कहते हैं ये आगे देखेंगे। और जो बच्चों मैट्रिक्स वाला पार्ट है उसमें डार्क रिएक्शन देखने को मिलता है, जो अपने आप में एक तरह का मिसनोमर है, क्योंकि डार्क रिएक्शन से सुनकर ऐसा लगता है कि अरे भैया अंधेरे में ही होता होगा, लेकिन ये जरूरी नहीं है बच्चों, है ना। आगे बात समझ में, तो लाइट रिएक्शन डार्क रिएक्शन सब चीजें अभी धीरे धीरे आगे आ जाएगी। अभी जितना मैंने आपको बताया, जितना जैसे जैसे बताता जा रहा हूं वैसे वैसे पढ़ते जाओ और याद करते जाओ बच्चों, समझते जाओ, है ना। तो हमारा कंसेप्ट ये है, पहले हम समझते हैं फिर याद करते हैं। रटना तो है देखो बायोलॉजी में, बिना रटे काम नहीं चलेगा, क्योंकि चीजें याद नहीं होगी तो स्पीड के साथ आप क्वेश्चन नहीं निकाल पाओगे। लेकिन यदि बिना समझे चीजों को रटा, जो कि ज्यादातर बच्चे बायोलॉजी में करते हैं, तो फिर वो ज्यादा दिन याद नहीं रहती और आपकी बहुत कॉमन प्रॉब्लम होती है। आए दिन बच्चे के कॉल और मैसेज आते हैं, पढ़ता तो खूब हूँ सर, पढ़ती तो खूब हूँ, याद भी हो जाती है चीजें, लेकिन तीन दिन बाद फिर ऐसा लगता है कि मैंने तो इसको कभी पढ़ा ही नहीं। तो वो प्रॉब्लम क्यों होती है? क्योंकि आप प्योर रटंत विद्या करते हो, प्योर मगिंग अप, सिर्फ रटते रहते हो बिना अंडरस्टैंडिंग के। बेटा एक बार समझ के रटोगे फिर कभी दिक्कत नहीं आएगी आपको, ठीक है। चलो मेम्ब्रेनस सिस्टम। तो मेम्ब्रेनस सिस्टम में मैंने आपको बता दिया दो चीजें आ रही है बच्चों, ग्रेना लैमिले आ रहे हैं, स्ट्रोमा स्ट्रोमा लैमिले आ रहे हैं। स्ट्रोमा लैमिले इन ग्रेना को आपस में इंटरकनेक्ट करते हैं। बाकी का जो ग्राउंड सब्सटेंस वाला पार्ट होता है जिसमें ये सारा मेम्ब्रेनस सिस्टम पड़ा हुआ है, that is known as stroma और the matrix part of the chloroplast बच्चों, ठीक है। यदि हम मेम्ब्रेनस सिस्टम की बात करें तो it is responsible for trapping the light energy. क्यों? ये जो थाइलेकोइड्स हैं बच्चों, अभी हम आगे देखेंगे डिटेल में जब लाइट रिएक्शन की बात करेंगे, तो यहीं पर आपके सारे फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स वही लाइट एनर्जी को ट्रैप करेंगे और बिना उस लाइट एनर्जी को ट्रैप किए फोटोसिंथेसिस आगे नहीं बढ़ सकता बच्चों। तो इसीलिए जो लाइट रिएक्शन हम बोलते हैं वो कहाँ होता है, इस मेम्ब्रेनस सिस्टम में। तो responsible for trapping the light energy and also for the synthesis of A T P and N A D P H. ये जो एटीपी और एनएडीपीएच की हम यहाँ पर बात करें, these are the products of light reaction बच्चों। और एक्चुअली ये जो एटीपी और एनएडीपीएच लाइट रिएक्शन में बनते हैं, यही आगे फिर किसको ड्राइव करते हैं, आगे बढ़ाते हैं, डार्क रिएक्शन को। डार्क रिएक्शन इन दोनों के बिना नहीं हो पाएगा, तो डार्क रिएक्शन के लिए लाइट रिएक्शन का होना जरूरी है बच्चों। This is directly light driven. ये जो लाइट रिएक्शन है बिना लाइट के नहीं हो सकता, ये डिपेंडेंट है लाइट के ऊपर, इसीलिए इसको हम लाइट रिएक्शन कहते हैं। लेकिन यही साथ के साथ ध्यान रख लो, डार्क रिएक्शन में ऐसा नहीं है, डार्क रिएक्शन में कंपल्शन नहीं है कि वो डार्क में ही हो, है ना। तो इसीलिए ऐसा नहीं है कि आप यहाँ की लाइट रिएक्शन को लाइट की प्रेजेंस में हो रहा है तो लाइट रिएक्शन का तो हम डार्क को भी डार्क की प्रेजेंस में, ये चीज याद रखना। आगे अभी हम डिस्कशन डिस्कशन करेंगे, इसका एक तरह का मिसनोमर है वो।
फोटोकेमिकल रिएक्शन भी इसको हम कह सकते हैं लाइट रिएक्शन को, क्यों? क्योंकि यहाँ पर लाइट एनर्जी एक तरह से केमिकल एनर्जी में कन्वर्ट हो रही है, है ना। जो लाइट एनर्जी थी उसको हमने ट्रैप करा, एटीपी एनएडीपीएच बनाया जो कि केमिकल्स हैं, तो फोटोकेमिकल रिएक्शन भी इसको बोला जाता है बच्चों। स्ट्रोमा या मैट्रिक्स की यदि हम बात करें बच्चों तो enzymatic reactions incorporate carbon dioxide in the plant leading to the synthesis of sugar which in turn form starch. क्या मतलब है इसका? ये जो यहाँ पर एटीपी और एनएडीपीएच बन रहे हैं बच्चों लाइट रिएक्शन में, आगे इनकी मदद से डार्क रिएक्शन में होता क्या है, मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में बता दिया था। फोटोसिंथेसिस में क्या हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन हो रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड हाइड्रोजन को एक्सेप्ट कर रही है और ग्लूकोज बना रही है। तो ये जो कार्बन डाइऑक्साइड का रिडक्शन है बच्चों वो इस वाले पार्ट में होगा, मैट्रिक्स या स्ट्रोमा में थ्रू the dark reaction. तो यहां पर हम क्या कर रहे हैं, कार्बन डाइऑक्साइड को प्लांट के अंदर फिक्स कर रहे हैं in the form of glucose. Carbon dioxide को सिंपल वे में यदि समझें तो कार्बन डाइऑक्साइड को हम ग्लूकोज में कन्वर्ट कर रहे हैं इन the dark reaction. और ये कन्वर्जन कहां होता है, स्ट्रोमा और the matrix part of chloroplast में होता है बच्चों। These reactions are not directly light driven, है ना, इसके लिए जरूरी नहीं है कि लाइट हो, लेकिन लाइट रिएक्शन के प्रोडक्ट्स होना जरूरी है, but are dependent on the products of light reaction, है ना, एटीपी एनएडीपीएच। और बाय कन्वेंशन, बस एक तरह से इसको अपोजिट हो गया लाइट रिएक्शन का कि हाँ कि भाई एक तरह से लाइट रिएक्शन लाइट ड्रिवन है, बट ये लाइट ड्रिवन नहीं है, पूरी तरह से लाइट डिपेंडेंट नहीं होता, लेकिन लाइट रिएक्शन प्रोडक्ट्स पे डिपेंडेंट होता है। तो शुरुआत में इसको नाम दे दिया गया बाय कन्वेंशन डार्क रिएक्शन, और शुरुआत में जो नाम दे दिया गया तो आज तक भी उसी नाम से हम इसको चला रहे हैं, है ना, तो इसीलिए इसको डार्क रिएक्शन बोला जाता है। आगे बात समझ में, आगे और क्लैरिटी आ जाएगी जब हम लाइट रिएक्शन और डार्क रिएक्शन को डिटेल में पढ़ेंगे। नेक्स्ट लेक्चर से अपना लाइट रिएक्शन स्टार्ट हो जाएगा बच्चों। आज हम सारे पिगमेंट्स के बारे में बात कर लेंगे कि भी कौन कौन से पिगमेंट्स का फोटोसिंथेसिस में क्या क्या रोल होता है। डिफरेंट प्लांट ग्रुप्स के अंदर भी हमें कुछ डिफरेंट पिगमेंट्स देखने को मिलते हैं, पर्टिकुलरली एल्गी की हम बात करें तो वहां पर डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के पिगमेंट्स हमें देखने को मिलेंगे बच्चों। तो पिगमेंट्स इन्वॉल्व इन फोटोसिंथेसिस बात करते हैं, कौन कौन से पिगमेंट्स इन्वॉल्व होते हैं। सबसे पहले तो यह पता होना चाहिए कि पिगमेंट का मतलब होता क्या है, है ना, वो तो देख लें। तो पिगमेंट्स को हम कैसे डिफाइन करेंगे बच्चों? Pigments are the substances that have an ability to absorb light at specific wavelengths. तो बच्चों ये वो सब्सटेंसेस हैं जो स्पेसिफिक पर्टिकुलर वेवलेंथ्स की लाइट रेस को एब्जॉर्ब करते हैं और कुछ को रिफ्लेक्ट करते हैं। जिन वेवलेंथ्स को रिफ्लेक्ट करेंगे वो तो इनका कलर दिखेगा, है ना। यदि कोई पिगमेंट येलो वेवलेंथ्स को रिफ्लेक्ट कर रहा है तो उसका कलर हमें येलो दिखेगा। तो एक तो ये याद रखो, ठीक है। तो specific wavelengths of light rays को ये एब्जॉर्ब करते हैं। Leaf pigments can be separated. अब हमें पता कैसे चला कि भाई फोटोसिंथेसिस के अंदर या लीव्स के अंदर जो पिगमेंट्स हैं जो फोटोसिंथेसिस में पार्टिसिपेट कर रहे हैं वो कौन कौन से होते हैं या कौन कौन से कलर के होते हैं। तो बच्चों यदि हमें किसी चीज से या किसी भी सब्सटेंस में से यदि पिगमेंट्स को सेपरेट आउट करना हो तो वहां पर जो टेक्निक फॉलो की जाती है उसको हम क्या कहते हैं, पेपर क्रोमेटोग्राफी टेक्निक, ठीक है। और यहां पर होता क्या है, बहुत ज्यादा डिटेल में आपको जाने की जरूरत नहीं, नाम याद रख लो। यहां पर पेपर स्ट्रिप होती है बच्चों, और जब आप ये प्रोसेस करते हो तो इस पेपर स्ट्रिप पे आपको यदि आप जैसे कोई भी लीव लीफ एनालाइज करी और उसके अंदर मान लो डिफरेंट टाइप्स ऑफ पिगमेंट्स हैं, तो वो डिफरेंट टाइप्स ऑफ पिगमेंट्स आपको अलग अलग जगह पर इस तरह से मिल जाएंगे बच्चों, है ना। तो ये पेपर क्रोमेटोग्राफी कहलाती है, ये सेपरेट आउट हो जाते हैं उस पेपर स्ट्रिप के ऊपर। जो मैकेनिज्म है वो अभी पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप आगे जब जाओगे बच्चों हायर स्टडीज में तो वहां पर ही आ जाएगा, आपसे भी पूछा भी नहीं जाएगा what is the mechanism of paper chromatography. लेकिन याद रहे, इसलिए आपको ये चीज बनाकर समझा रहा हूं ताकि एक मेमोरी क्रिएट हो जाएगी। तो leaf pigments can be separated from any green plant through paper chromatography and the picture obtained. ये जो पेपर स्ट्रिप पे आपको इस तरह का एक पैटर्न मिलता है बच्चों, इस पैटर्न को हम क्या कहते हैं, क्रोमेटोग्राम कहते हैं। तो इसी क्रोमेटोग्राफिक सेपरेशन से हमें ये जानने में मदद मिली कि भाई फोटोसिंथेसिस के अंदर कौन कौन से पिगमेंट्स पार्टिसिपेट करते हैं। तो chromatographic separation of the leaf pigments show that the colour we see in leaves is not due to a single pigment but due to four pigments. तो हमें पेपर क्रोमेटोग्राफी से क्या पता चला कि भाई लीव्स के अंदर वैसे तो हमें क्या होता है इन जनरल ग्रीन कलर देखने को मिलता है, लेकिन आपने नोटिस किया हो तो कुछ में डार्क ग्रीन, कुछ में हल्का ग्रीन, कुछ में येलोइश ग्रीन, है ना, और भी कई बार डिफरेंट कलर्स देखने को मिलते हैं। तो अल्टीमेटली हमें यह पता चला कि भाई लीव्स के अंदर हमें चार तरह के पिगमेंट्स मेनली देखने को मिलेंगे। ये चार पिगमेंट्स जो यूजुअली हमें लीव्स के अंदर देखने को मिलते हैं कौन कौन से होते हैं? क्लोरोफिल ए होता है बच्चों, क्लोरोफिल बी होता है, जेंथोफिल होता है और केरोटीन होता है। Xanthophyll and carotene together they are called as carotenoids बच्चों। तो मेनली हम कह सकते हैं कि कैरोटीनॉइड्स और क्लोरोफिल्स की वजह से जो कलर ऑफ लीव्स होता है वो हमें देखने को मिलता है बच्चों। जो क्लोरोफिल ए है वो ब्राइट ग्रीन या ब्लू ग्रीन कलर का होता है, जबकि क्लोरोफिल बी येलो ग्रीन होता है। जेंथोफिल मेनली येलो और केरोटीन मेनली ऑरेंज कलर के होते हैं बच्चों, है ना। तो these are the major pigments जो आपको लीव्स के अंदर देखने को मिलेंगे और जिनका हायर प्लांट्स के अंदर फोटोसिंथेसिस में मेजर रोल भी होता है। उसमें भी सबसे इंपॉर्टेंट रोल जो बच्चों फोटोसिंथेसिस में होता है वो किस पिगमेंट का होता है? क्लोरोफिल ए का होता है, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं अब। तो अपन ने देख लिया, पहली बात तो लीव्स में चार तरह के पिगमेंट्स, ये एन सी ई आर टी की बात है। अब जो टाइप्स ऑफ पिगमेंट्स है जो ओवरऑल हमें देखने होते हैं बच्चों रिलेटेड विद फोटोसिंथेसिस, वो तीन तरह के, क्लोरोफिल्स एंड कैरोटीनॉइड्स, ये तो अभी हमने दो मेंशन कर दिए। इसी के अलावा बच्चों ये हायर प्लांट्स में आपको देखने को नहीं मिलते, ये मेनली रेड एल्गी वगैरह में, ब्लू ग्रीन एल्गी में देखने को मिलेंगे फाइकोबिलिन्स, इसीलिए अभी अपन ने आगे यहाँ मेंशन नहीं करा। एन सी ई आर टी ने क्या बोला आपको, चार तरह के पिगमेंट जो बोले हैं, chlorophyll A, chlorophyll B, carotene, xanthophyll, ये सिर्फ चार इसलिए मेंशन कर रही है वहां पर क्योंकि अभी हम यहाँ पर हायर प्लांट्स की बात कर रहे हैं। चैप्टर का नाम भी क्या है, Photosynthesis In Higher Plants. लेकिन यदि हम लोअर प्लांट्स की बात करें, जैसे एल्गी की बात करें, तो वहां पर एक और टाइप के पिगमेंट्स आपको देखने को मिलेंगे, they are phycobilins. ये हमें हायर प्लांट्स के अंदर यूजुअली देखने को नहीं मिलते। तो हायर प्लांट्स की जब भी बात होगी तो वहां पर आपको क्लोरोफिल्स एंड कैरोटीनॉइड्स मिलेंगे, बट not the phycobilins बच्चों। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, एक एक करके तीनों तरह के पिगमेंट्स के बारे में बात करेंगे। जो मेन बात होगी वो क्लोरोफिल्स के बारे में बात होगी। क्लोरोफिल्स में भी जो सबसे इंपॉर्टेंट है that is chlorophyll A, और थोड़ा सा कई बार क्वेश्चन क्लोरोफिल बी से भी बनता है। अब बच्चों ये वाला जो पार्ट है आज के लेक्चर का, ये वो पार्ट है जो एन सी ई आर टी ने बहुत शॉर्ट में सस्ते में निपटा दिया और आगे बढ़ गई है।
है ना। पिगमेंट्स पर इसने ज़्यादा डिस्कशन कुछ करा ही नहीं है, ना स्ट्रक्चर की कहीं बात करी, ना मॉलिक्यूलर फॉर्मूला की कुछ बात करी है, बहुत फटाफट निकल गई है कुछ नाम लेकर। जैसे अभी अपन ने बोला कि हाँ चार तरह के पिगमेंट्स, उनमें क्लोरोफिल इंपॉर्टेंट है, that's it, nothing else. But यदि हम पुराने पेपर उठाएं पिछले पंद्रह या बीस साल के neet के, तो वहां पर आपको देखने को मिलेगा कि पिगमेंट्स के ऊपर क्वेश्चंस आए हैं बच्चों। और क्योंकि अब हम तीन सौ चालीस प्लस टारगेट कर रहे हैं, इनफैक्ट मैं तो चाहता हूं आपके तीन सौ साठ में से तीन सौ साठ आए बच्चों, है ना। कर सकते हो, बच्चे कर रहे हैं, सात सौ बीस में सात सौ बीस आ रहे हैं। इनफैक्ट जब मैंने neet दिया था बच्चों, मेरे फिजिक्स में परफेक्ट स्कोर था, हंड्रेड परसेंट स्कोर था बच्चों फिजिक्स के अंदर मेरा, है ना। तो आता है परफेक्ट स्कोर, लेकिन उसके लिए जरूरी यही होता है कि वो पर्टिकुलर टॉपिक्स जहां पर हमें पता है कि प्रीवियसली एन सी ई आर टी के बाहर से क्वेश्चंस आए हैं और आगे भी आने की प्रोबेबिलिटी ज़्यादा है, उनको यदि हम थोड़ा सा डिटेल में, बहुत ज़्यादा डिटेल में हम नहीं जाएंगे बेटा, आप लोगों के लिए बहुत रिसर्च करके नोट्स बना के लाता हूँ। एक लेक्चर के नोट्स बनाने में ऑलमोस्ट ये मान के चलो कि तीन से चार घंटे तो मिनिमम से मिनिमम लगते ही लगते हैं, ज़्यादा ही लग जाता है बच्चों, चार पाँच घंटे लगते हैं, है ना। और आप शायद इमेजिन नहीं कर पाओगे, क्योंकि जब आप आओगे मेरी जगह पर तभी इस चीज़ को फील कर पाओगे कि एक वर्किंग डॉक्टर के लिए ये सारी चीज़ें करना इतना आसान भी नहीं है बच्चों, जो मैं आपको डिलीवर कर रहा हूँ। मेरे लिए ज़्यादा आसान क्या है कि मैं एन सी ई आर टी उठा लाऊँ यहाँ पर पी डी एफ, और जैसा कि सब प्लेटफॉर्म से पढ़ाया जा रहा है वैसे पढ़ा दूँ, मेरे लिए बहुत ईजी हो जाएगा बच्चों। एक चैप्टर जो है मुश्किल से दो लेक्चर में, चाहो तो वन शॉट में निपटाते ही लोग, एक डेढ़ घंटे में निपटा सकता हूँ। लेकिन रात रात भर जग के बच्चों, क्योंकि दिन भर आप हॉस्पिटल रहता है, सर्जरी कॉल्स रहती है बच्चों, I am an anaesthesiologist as well as pain physician. मैं अपना खुद का सेंटर, खुद का हॉस्पिटल रन कर रहा हूँ, as a consultant anaesthesiologist work कर रहा हूँ बच्चों एक और हॉस्पिटल में। सारी चीज़ों को देखते हुए समय जो मिलता है वो रात को ही मिलता है। रात को दो दो तीन तीन बजे तक आपके लिए नोट्स बनाता हूँ, कई बार वो कंप्लीट नहीं होते हैं, सुबह वापस से छः बजे पाँच बजे उठ जाता हूँ बच्चों, है ना। सिर्फ इसलिए कि आपको क्वालिटी कंटेंट मिले, आपको इधर उधर झांकने की जरूरत नहीं पड़े जहां पर बायोलॉजी की बात है ना। बायोलॉजी में this should be your only and only single destination, and मैं आपको प्रॉमिस कर रहा हूँ आपको आपको कंप्लीट सोल्यूशन मिलेगा बायोलॉजी का, हर चीज मिलेगी, not only zoology but botany also, पूरी बायोलॉजी मैं आपको पढ़ा रहा हूँ बच्चों। तो आपको भी अब मेहनत करनी होगी, है ना, ध्यान दो बच्चों यहाँ पर। तो यहाँ पर अब मैं इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि अब आपको ऐसा लगेगा कि सर यहाँ पर एन सी ई आर टी के बाहर से पढ़ा रहे हैं, बट बेटा ये जरूरी है, उतना ही ले जाऊंगा एन सी ई आर टी के बाहर जितना जरूरी है, उससे ज्यादा नहीं ले जाऊंगा। जैसे क्लोरोफिल ए, आपको इतना सा बता दूंगा स्ट्रक्चर में याद क्या रखना, टेडपोल लाइक स्ट्रक्चर होता है, शेप में टेडपोल के जैसा दिखता है, हेड और टेल होती है। डिटेल्ड स्ट्रक्चर देखने की जरूरत ही नहीं है आपको, वो मैं ले ही नहीं जाऊंगा कि आगे भी टेट्रापायरोल स्ट्रक्चर ये होता है वो होता है, जो बताते भी हैं कुछ लोग, भाई जो अननेसेसरी वो मत बताओ, लेकिन जो नेसेसरी वो तो बताना जरूरी है। उल्टा होता है, या तो कुछ बताएंगे नहीं, और बताएंगे तो फिर बिल्कुल अननेसेसरी चीजें बताएंगे, तो वो सारी चीजें अब आपको फिल्टर करनी आनी चाहिए बच्चों। क्लोरोफिल्स की बात करते हैं। क्लोरोफिल्स ऑलमोस्ट सभी क्लोरोफिल्स ग्रीन कलर पिगमेंट्स हैं, थोड़ा बहुत वेरिएशन आता है, कुछ येलोइश ग्रीन है, कुछ ब्लूइश ग्रीन है, इस तरीके से, ठीक है, बट है ऑल ग्रीन कलर पिगमेंट्स। कहाँ मिलेंगे? क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही मिलेंगे बच्चों हमें। बाकी जो कैरोटिनॉइड्स हैं वो आपको क्लोरोप्लास्ट के अलावा, क्लोरोप्लास्ट में तो मिलते ही हैं carotenoids along with the chlorophylls, लेकिन जो दूसरे कलर्ड प्लास्टिड्स होते हैं बच्चों क्रोमोप्लास्ट, उनके अंदर भी हमें कैरोटिनॉइड्स देखने को मिलते हैं।
फिर next point, lipid in nature, insoluble in water होते हैं बच्चों, बहुत इंपॉर्टेंट याद रखना, चाहे वो कैरोटिनॉइड्स की बात करें चाहे क्लोरोफिल्स की बात करें, दोनों ही पिगमेंट जो हमें हायर प्लांट्स में मिलते हैं, both are lipid soluble. Fat में तो सोल्यूबल होते हैं, ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में तो सोल्यूबल होते हैं लाइक एसेटोन, बेंजीन, इनमें तो आपको सोल्यूबिलिटी मिलेगी, लेकिन पानी में सोल्यूबल नहीं होती क्योंकि लिपिड्स या फैट नेचर के होते हैं और ये पानी में सोल्यूबल नहीं होते हैं। क्लियर है? फिर टाइप्स ऑफ क्लोरोफिल की यदि हम बात करें बच्चों, तो सबसे पहले और सबसे इंपॉर्टेंट कौन सा है, क्लोरोफिल ए ही आएगा। क्यों इसको हम यूनिवर्सल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी कहते हैं? क्यों कहते हैं बच्चों? ये आपको सारे फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स में मिलेगा, सिर्फ और सिर्फ you bacteria, true bacteria को यदि हम छोड़ दें तो उनको छोड़कर, उनमें मेनली बैक्टीरिया क्लोरोफिल से होता है बच्चों, उनको यदि हम छोड़ दें तो बाकी सारे फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स में ऑन this earth आपको क्लोरोफिल ए देखने को मिलेगा ही मिलेगा। हो सकता है कि इसमें कैरोटिनॉइड्स नहीं हो, कुछ में एक पर्टिकुलर कैरोटिन, लेकिन क्लोरोफिल ए तो मिलेगा ही मिलेगा। इसीलिए इसको हम यूनिवर्सल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी कहते हैं, इंपॉर्टेंट भी है। ये मोस्ट अबंडेंट फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी है, सबसे ज्यादा मिलने वाला in the photosynthetic organisms on our earth, हम कह सकते हैं बायोस्फीयर में। और प्राइमरी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी है। प्राइमरी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट का क्या मतलब है बच्चों? अब जब नेक्स्ट लेक्चर में हम लाइट रिएक्शन देखेंगे तो वहां पर हम देखेंगे कि भाई जो लाइट आती है फर्स्ट टाइम, उसको ट्रैप करने के लिए वहां पर जो प्राइमरी रिएक्शन होता है फोटोसिंथेसिस का, जो लाइट एनर्जी को केमिकल एनर्जी में ट्रैप करता है या कन्वर्ट करता है बच्चों, वहां पर एक रिएक्शन सेंटर होता है जिसकी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस होती है। और वो जो रिएक्शन सेंटर होता है वो क्लोरोफिल ए मॉलिक्यूल्स ही बनाते हैं, उसके बिना लाइट रिएक्शन आगे नहीं बढ़ सकता। तो क्योंकि जो प्राइमरी रिएक्शन है लाइट रिएक्शन में भी जो प्राइमरी स्टेप है बच्चों, वहां पर chlorophyll A molecules reaction centre बना रहे हैं। रिएक्शन सेंटर क्या होता है आ जाएगा नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, अभी सिर्फ सुन लो और समझ लो। इसीलिए इसको प्राइमरी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी कहा जाता है। ठीक है, तो एक बार सारे पॉइंट्स देखते हैं हम। कलर की हम बात करें, ब्राइट ग्रीन और ब्लूइश ग्रीन कलर होता है बच्चों। मॉलिक्यूलर फॉर्मूला दो का याद रखना है बेटा आपको, किस किस का, क्लोरोफिल ए का और क्लोरोफिल बी का। एन सी ई आर टी ने नहीं मेंशन करा लेकिन पूछा जाता है आपसे। C fifty five H seventy two O five N four M G याद रखना है, भूलना नहीं है। ठीक है, कुछ फैक्ट्स आपको याद भी करने होंगे। हाँ, क्लोरोफिल ए का यदि याद है तो फिर क्लोरोफिल बी का याद करने में दिक्कत नहीं आएगी, वो भी अपन देखेंगे कैसे। तो क्लोरोफिल ए का याद रख लो, सी पचपन एच बहत्तर ओ पांच एन चार एम जी बच्चों। यूनिवर्सल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट है, मैंने बताया दिया, present in all photosynthetic organisms except eubacteria. Most abundant भी है, प्राइमरी भी है। प्राइमरी क्यों है, सब कुछ लिखा हुआ है, नोट्स डाउनलोड कर लेना, अभी लिखने की जरूरत नहीं है, टाइम खराब मत करो। ये जो तरीका है पढ़ाने का वो भी इसीलिए अपन ने रख रखा है कि यदि मैं लिख लिख कर पढ़ाऊंगा आपका और मेरा दोनों का टाइम वेस्ट होगा। टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है बच्चों, है ना। तो इसीलिए टाइम बचाने के लिए पहले मैं अपना खुद का टाइम खराब कर लेता हूँ बहुत सारा, आपके जब नोट्स बनाता हूँ तो चार पांच घंटे, ताकि आपका टाइम बचे।
है ना। तो ये मान के चलो कि ये जो लेक्चर अपना करीब पैंतालीस मिनट से एक घंटे का होता है, यदि मैं लिखकर आपको पढ़ाऊँ तो ये ऑलमोस्ट डेढ़ से दो घंटे जाएगा। तो आपका मैं कम से कम पौने एक घंटा बचाता हूँ बच्चों हर बार। फिर आपको खुद को नोट्स नहीं बनाने पड़ रहे, बाद में डाउनलोडेबल फॉर्म में अवेलेबल करवा रहा हूँ, अगेन आपका डेढ़ दो घंटा बचा लिया, तो रोजाना मैं आपके दो से तीन घंटे बचा रहा हूँ, ठीक है। तो थोड़ा सा तो कदर करो भाई, थोड़ा सा तो बात मान लिया करो। मैं सिर्फ ये चाहता हूँ, कदर करने का मतलब मैं नहीं चाहता कि कुछ ये करो वो करो, मैं सिर्फ इतना चाहता हूँ कि जो मैं कह रहा हूँ वो मान लो। कारण क्योंकि मुझे पता है कि वो मान लिया तो आप अपने ड्रीम मेडिकल कॉलेज तक पहुंच जाओगे बच्चों, क्योंकि मैं आपको वही बताता हूँ जो करके मैं अपने मेडिकल कॉलेज में पहुंचा। कुछ ऐसा नहीं बता रहा हूँ कि मैं हवा में चीजें तीर छोड़ रहा हूँ, आपके साथ कोई एक्सपेरिमेंट्स कर रहा हूँ, बेटा सारी चीजें ट्राइड एंड टेस्टेड है। वो सारी चीजें जिनसे मुझे सक्सेस मिली मैं आपको बता रहा हूँ, और हर बार मिली है बच्चों, not only in the NEET exam, entrance exam के बाद बच्चों मैंने, और उस समय तो स्टेट पी एम टी होती थी, उसमें भी मेरी all Rajasthan all state rank forty six थी। ये सब चीजें करके हुई जो मैं आपको बताता रहता हूँ बच्चों। फिर पी जी एंट्रेंस दिया बच्चों, एम डी भी करी है मैंने, उसका भी एंट्रेंस होता है, वो ज्यादा टफ होता है, बीस सब्जेक्ट आते हैं पूरी एम बी बी एस के और सारे डॉक्टर्स बैठते हैं, वो भी क्रैक करा है बच्चों। तो ऑब्वियसली इतना तो आप ट्रस्ट कर सकते हो कि सर को एग्जाम क्रैक करना आता होगा, और खुद डॉक्टर है, खुद neet क्रैक कराते हैं, एटलीस्ट neet एस्पिरेंट्स को तो सही गाइड कर ही सकता हूँ बच्चों, है ना। चलो आगे यहां तक समझ में, प्राइमरी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट क्यों बोल रहे हैं? Primary reaction of photosynthesis which converts light energy into chemical energy, मतलब लाइट एनर्जी की मदद से एटीपी एन ए डी एच बनते हैं यहां पर बच्चों, N A D P H is mediated by chlorophyll A molecule as reaction centre, जो अभी मैंने आपको समझाया था, इसीलिए इसको हम प्राइमरी फोटोसिंथेटिक पिगमेंट भी बोलते हैं। सिंथेसिस की यदि हम बात करें, एन सी ई आर टी में गिवन नहीं है, हमें भी डिटेल में नहीं जाना, सिर्फ ये देख लो क्या क्या क्वेश्चंस बनते हैं from this part of the topic synthesis of chlorophyll से। आपसे क्या क्या पूछा जाएगा, क्या क्या चीजें क्लोरोफिल ए बनाने के लिए जरूरी होती है, उनके ऊपर मैं ब्लॉक्स लगा रहा हूं एंड लाइट, ठीक है। ये चार बॉक्सेस हमें याद रखने हैं। सिंथेसिस ऑफ क्लोरोफिल ए से यदि कोई क्वेश्चन आया तो इसके अलावा और कुछ नहीं आएगा। क्या क्या याद रखना है, क्या क्या चीजें चाहिए, ग्लाइसिन चाहिए होता है, सक्सिनाइल कोएंजाइम ए चाहिए होता है, एक और जगह पर दूसरा पाथवे ग्लूटामिक एसिड से भी बनता है। मिनरल्स की यदि हम बात करें तो मैग्नीशियम, आयरन और नाइट्रोजन आपको चाहिए होते हैं, ठीक है। तो एलिमेंट्स की यदि हम बात करें, मिनरल्स की जगह ज्यादा बेटर वे में यदि हम बोले तो बच्चों, तो मैग्नीशियम, आयरन और नाइट्रोजन आपको चाहिए होता है। इसके अलावा लाइट की एसेंशियलिटी भी होती है, बिना लाइट के क्लोरोफिल ए नहीं बनेगा, है ना, क्योंकि शुरुआत में आप देखते हो ग्लाइसिन प्लस सक्सिनाइल कोएंजाइम में प्रोटोक्लोरोफिल बन रहा है, उससे जो क्लोरोफिल है तभी बनेगा जब लाइट में ये फाइनल स्टेप होगा। तो लाइट की प्रेजेंस भी क्लोरोफिल ए सिंथेसिस के लिए जरूरी होती है बच्चों। तो सिंथेसिस वाले पार्ट में सिर्फ इतनी ही चीजें आपसे पूछी जाती है। Light also essential for chlorophyll A synthesis in angiosperms, ठीक है। फिर स्ट्रक्चर की बात करें तो स्ट्रक्चर स्ट्रक्चर और कुछ याद रखने की जरूरत नहीं, सिर्फ इतना याद रख लेना कि स्ट्रक्चर देखने में कैसा लगता है, टेडपोल, और उसमें दो पार्ट होते हैं। आपसे पूछा जाता है हेड कौन बनाएगा, पोरफायरिन, जो कि एक मैग्नीशियम टेट्रापायरोल स्ट्रक्चर। तो एक और क्वेश्चन कि भाई यहाँ पर जो पोरफायरिन हेड होता है क्लोरोफिल का, उसमें कौन सा आयन देखने को मिलता है? मैग्नीशियम, याद रखना है ना। और जो टेल है वो फाइटोल की बनी हुई होती है बच्चों, और वो किसमें एम्बेडेड होती है? अभी हम जो ग्रेना में थाइलेकोइड्स जो बैग लाइक स्ट्रक्चर्स पढ़े थे उनकी मेम्ब्रेन के अंदर एम्बेडेड होती है, लिपिड वाले पार्ट में, लिपिड सोल्यूबल है क्योंकि, ठीक है। आगे बात समझ में, इतना ही आपसे क्लोरोफिल ए में पूछा जाएगा, सिंथेसिस के बारे में या स्ट्रक्चर के बारे में या प्रॉपर्टीज के बारे में बच्चों। बाकी जब हम नेक्स्ट लेक्चर में आगे action spectrum, absorption spectrum, light reaction की बात करेंगे, वहां पर और चर्चा होती जाएगी इसके बारे में। क्लोरोफिल बी, क्लोरोफिल बी में सिर्फ जो पॉइंट्स लिखे हैं वही अपने काम के हैं और कुछ नहीं। येलो ग्रीन पिगमेंट है, molecular formula C fifty five H seventy O six N four M G. देखो अंतर क्या है, वहां पे एच सेवेंटी टू था और ओ फाइव था, ठीक। इसका मतलब क्या हुआ, देखो इसलिए डिफरेंस आ रहा है, it has C H O group, oxygen तो बढ़ गया है इन प्लेस ऑफ मिथाइल, तो क्या कम हुआ, देखो एच थ्री कम हुआ, एच बढ़ा, दो एच कम हो गए, तो दो एच कहां से कम हुए, वहां पर बच्चों एच सेवेंटी टू था क्लोरोफिल ए के अंदर और ओ फाइव था। तो मैंने क्या कहा था, आप सिर्फ उसको याद रख लो, उससे फिर क्लोरोफिल बी ऑटोमेटिकली याद रह जाएगा। क्लोरोफिल ए में यदि मैं मिथाइल को निकाल दूं क्लोरोफिल ए के स्ट्रक्चर में से और उसकी जगह अल्डिहाइड ग्रुप डाल दूं, सी एच ओ ग्रुप बच्चों, तो क्लोरोफिल बी बन जाता है। वो भी पर्टिकुलरली ये रिप्लेसमेंट कहां होता है, सेकंड चार पायरोल रिंग्स होती है पोरफायरिन हेड में, उनमें से जो बच्चों सेकंड पायरोल रिंग होती है उसमें थर्ड पोजीशन पे जो मिथाइल होता है उसको हम सी एच ओ से यदि रिप्लेस कर देते हैं तो क्लोरोफिल ए से क्लोरोफिल बी बन जाता है। तो C fifty five H seventy O six N four M G आपको मोलिकुलर फॉर्मूला याद रखना है क्लोरोफिल बी का। यहां तक बच्चों कोई भी डाउट हो पूछ सकते हो चैट बॉक्स के अंदर। ये क्लोरोफिल बी भी आपको सारे हायर प्लांट्स में और ग्रीन एल्गी में देखने को मिलेगा अलोंग विद क्लोरोफिल ए। तो जितने भी हायर प्लांट्स हैं, ऑलमोस्ट सभी एंजियोस्पर्म्स की यदि हम बात करें या हायर प्लांट्स की बात करें तो आपको क्लोरोप्लास्ट के अंदर not only chlorophyll A but chlorophyll का दूसरा फॉर्म क्लोरोफिल बी भी साथ में देखने को मिलता है। दोनों ऑलमोस्ट साथ में मिलेंगे आपको, ठीक है। अब कुछ रेयर फॉर्म्स भी हैं बच्चों क्लोरोफिल के, तीन, सी, डी एंड ई। इनमें कोई ज्यादा पॉइंट्स याद रखने की जरूरत नहीं, पूछे भी बहुत कम जाते हैं, रेयर चांस है, तो आप चाहें तो इनको छोड़ भी सकते हो, श्रद्धा हो तो जो एक एक पॉइंट मैंने बताया उसको याद रख सकते हो। जैसे क्लोरोफिल सी मैंने आपको बताया कि कहाँ मिलता है, डायटम्स और ब्राउन एल्गी के अंदर। डी मैंने आपको बताया ब्लू ग्रीन एल्गी में मिलता है, और क्लोरोफिल ई कुछ अगेन सर्टन एल्गी में, गोल्डन ब्राउन एल्गी के अंदर आपको देखने को मिलता है। ये पॉइंट्स याद रख सकते हो तो ठीक है, नहीं तो आप अपने नोट्स में लिख लेना, this is less important, इसको आप छोड़कर भी जा सकते हो। अभी तो जब रिवीजन करो पढ़ लो, अभी तो टाइम है। जो लास्ट मोमेंट पे रिवीजन होता है वहां पर इसमें समय खराब करने की आपको जरूरत नहीं है बच्चों, ठीक। चलो तो ये बात हो गई किसकी, क्लोरोफिल्स की बात हो गई, ठीक है। तीन तरह के पिगमेंट्स हमें देखने थे जो फोटोसिंथेसिस से एसोसिएटेड है। इनमें से दो ग्रुप्स तो मेनली आपको हायर प्लांट्स में देखने को मिलते हैं, एक तो क्लोरोफिल्स और कैरोटिनॉइड्स, और जो तीसरा ग्रुप है फाइकोबिलिन्स, वो मेनली आपको लोअर प्लांट्स यानी कि एल्गी के अंदर देखने को मिलते हैं। एक ग्रुप जो हायर प्लांट्स में इनफैक्ट जो यूनिवर्सली सब जगह देखने को मिलता है क्लोरोफिल ए, वो तो अपन ने देख लिया है बच्चों। अब जो दूसरे पिगमेंट्स है कैरोटिनॉइड्स, अगेन इनमें भी आपको यूनिवर्सल पिगमेंट्स देखने को मिलेंगे। देखते हैं बच्चों, बात करते हैं तो येलो एंड ऑरेंज कलर के होते हैं, दो ग्रुप्स होते हैं बच्चों इनके अंदर, कैरोटीन्स होते हैं एंड जेंथोफिल्स होते हैं। जो कैरोटीन्स होते हैं वो आपको ऑरेंज कलर के मिलेंगे और जो जेंथोफिल्स होते हैं वो मेनली येलो कलर के मिलेंगे, है ना। अभी आगे डिफरेंस आ जाएगा उनके अंदर। तो येलो एंड ऑरेंज दोनों कलर के पिगमेंट्स आपको इनमें देखने को मिलेंगे। अगेन मैंने शुरुआत में ही बोल दिया था, chlorophylls as well as carotenoid जो हायर प्लांट्स के अंदर फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स देखने को मिल रहे हैं, दोनों ही ग्रुप्स लिपिड सोल्यूबल होते हैं, वाटर में इनसोल्यूबल होते हैं बच्चों, ठीक है। तो लिपिड सोल्यूबल है, इनसोल्यूबल इन वाटर है, यूनिवर्सल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स है। अगेन ये भी आपको सारे फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स में देखने को मिलेंगे along with the chlorophylls except eubacteria. तो जो क्लोरोफिल ए में हमने कारण लिखा था कि भाई यूनिवर्सल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट होता है क्लोरोफिल ए, वही कारण इनको भी यूनिवर्सल फोटोसिंथेटिक पिगमेंट कहने का है कि ये भी क्लोरोफिल ए की तरह सारे फोटोसिंथेटिक ऑर्गेनिजम्स में मिलते हैं in our biosphere except eubacteria बच्चों, ठीक। जैसा मैंने आपको बताया था भाई क्लोरोफिल्स के साथ तो ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर मिलेंगे, क्योंकि क्लोरोफिल्स आपको क्रोमोनिक क्लोरोप्लास्ट में स्पेसिफिकली मिलते हैं। बाकी के जो कलर्ड प्लास्टिड होते हैं, भाई क्लोरोप्लास्ट भी एक तरह का कलर्ड प्लास्टिड ही है, लेकिन उसको छोड़ के जो बाकी के कलर्ड प्लास्टिड्स होते हैं उनमें आपको ये बिना क्लोरोफिल्स के एसोसिएशन के भी मिल जाएंगे। मतलब वहां पे क्लोरोफिल्स नहीं होंगे लेकिन कैरोटीनॉइड्स आपको मिलेंगे। तो आपको जो पेड़ पौधों में डिफरेंट कलर्स मिलते हैं ग्रीन के अलावा, वो मेनली कैरोटीनॉइड्स की वजह से होते हैं। कुछ और भी पिगमेंट्स होते हैं जिनके कारण वो कलर आ सकता है, लेकिन अभी हम मेनली फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स की बात करेंगे। ये बच्चों अभी हम जो पिगमेंट्स पढ़ रहे हैं जो फोटोसिंथेसिस से एसोसिएटेड है, इनमें one of the most stable pigments consider किए जाते हैं ना, इनको सबसे ज्यादा स्टेबल पिगमेंट माना जाता है, बहुत कम रिएक्टिविटी इनकी होती है। They are also called, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट याद रखना बच्चों, ये पूछा भी जाता है हमसे एग्जाम में। They are also called as protective और शील्ड पिगमेंट्स। क्यों? अभी थोड़ी देर पहले जब हमने इस लेक्चर को शुरू चालू किया था, शुरू किया था बच्चों, वहां पर एक चीज मैंने आपको बताई थी, अपने अलाइनमेंट अरेंजमेंट ऑफ क्लोरोप्लास्ट देखा था according to the intensity of light, और वहां मैंने आपको एक चीज बोली थी कि जब जरूरत से ज्यादा लाइट होती है और जरूरत से ज्यादा लाइट यदि फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स एब्जॉर्ब कर लें, क्लोरोप्लास्ट एब्जॉर्ब कर लें, तो पिगमेंट्स डैमेज होते हैं। पर्टिकुलरली जो सबसे इंपॉर्टेंट पिगमेंट होता है यहाँ पर क्लोरोफिल ए, यदि जरूरत से ज्यादा लाइट होगी तो वो डैमेज होता है, उसको हम कहते हैं फोटो ऑक्सीडेशन। लाइट की वजह से ऑक्सीडेशन बढ़ जाता है। क्यों? जब जरूरत से ज्यादा लाइट होती है बच्चों तो फ्री ऑक्साइड रेडिकल्स का प्रोडक्शन होता है, like super oxide ion, like peroxide ion, nascent oxygen produce होती है जो क्लोरोफिल ए को ऑक्सीडाइज करके डैमेज करती है। उस फोटो ऑक्सीडेशन से बचाने के लिए क्या जरूरी है कि जो एक्सेस ऑफ लाइट है उसको क्लोरोफिल ए के ऊपर आने से रोका जाए। तो वो कैसे रोका जा सकता है? यदि मान लो एक्सेस ऑफ लाइट है तो उसको क्लोरोफिल ए एब्जॉर्ब करे, उसके पहले यदि कुछ दूसरे पिगमेंट्स जो फोटोसिंथेसिस के लिए बहुत ज्यादा एसेंशियल या जरूरी नहीं होते हैं, जिनका कोई हम कह सकते हैं कि एसेंशियल रोल नहीं होता कि भाई जिनके बिना काम ही नहीं चलेगा फोटोसिंथेसिस में, यदि वो एब्जॉर्ब कर लें दूसरे पिगमेंट्स कुछ क्लोरोफिल ए को छोड़ के, तो क्लोरोफिल ए बच जाएगा, उसका फोटो ऑक्सीडेशन से डैमेज नहीं होगा बच्चों। वही काम क्या कर रहे हैं ये कैरोटीनॉइड्स कर रहे हैं। तो इनका भी अपना आप में बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है, इसीलिए इनको हम प्रोटेक्टिव या शील्ड पिगमेंट्स भी कहते हैं, because they protect chlorophyll from photo oxidation. Clear है बच्चों, याद रखना।
है ना। ये इंपॉर्टेंट रोल है इनका। इनफैक्ट अभी हम जो आगे फाइकोबिलिन्स पढ़ेंगे, जो हायर प्लांट्स में तो नहीं मिलते लेकिन रेड एल्गी वगैरह में लोअर प्लांट्स में मिलते हैं, वहां पर उनका रोल भी वही होता है जो यहाँ पर कैरोटीनॉइड्स का प्रोटेक्टिव और शील्ड पिगमेंट्स का। साथ ही साथ बच्चों they are accessory pigments and make photosynthesis more efficient by absorbing different wavelengths. एक और क्या हम क्या है, हम नेक्स्ट जो लेक्चर होगा उसमें बात करेंगे बच्चों एब्जॉर्प्शन स्पेक्ट्रम, एक्शन स्पेक्ट्रम की। तो क्लोरोफिल ए की है, क्लोरोफिल्स की हम बात करें तो बच्चों विजिबल स्पेक्ट्रम में जितनी भी वेवलेंथ्स होती है उन सबको वो एब्जॉर्ब नहीं करता, है ना। और यदि हम चाहते हैं कि फोटोसिंथेसिस ज्यादा एफिशिएंट हो तो उसके लिए क्या जरूरी है कि जो लाइट रेज आ रही है उनमें जितनी भी वेवलेंथ्स है उनमें मैक्सिमम वेवलेंथ्स को एब्जॉर्ब किया जा सके और फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस में यूटिलाइज किया जा सके। तो ठीक है, क्लोरोफिल खुद जो वेवलेंथ्स एब्जॉर्ब कर सकता है वो तो कर ही लेगा, वो वेवलेंथ्स जो फोटो जो क्लोरोफिल ए या क्लोरोफिल बी एब्जॉर्ब नहीं कर पा रहे हैं बच्चों, उन वेवलेंथ्स को ये वाले पिगमेंट्स एब्जॉर्ब करके और फिर उस एनर्जी को किसको ट्रांसफर कर देते हैं, क्लोरोफिल्स को। तो एक तरह से ये अगेन फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस को एफिशिएंट बना रहे हैं और इसीलिए इनको एसेसरी पिगमेंट्स भी कहा जाता है। क्यों एसेसरी का मतलब एक्स्ट्रा हेल्पिंग पिगमेंट्स भी कहा जाता है, क्योंकि क्लोरोफिल ए क्लोरोफिल बी के साथ साथ ये रोल भी प्ले कर रहे हैं कि लाइट एनर्जी को ट्रैप करके ट्रांसफर कर देते हैं, उन वेवलेंथ्स को ये एब्जॉर्ब करते हैं जिनको क्लोरोफिल्स एब्जॉर्ब नहीं कर पाते हैं बच्चों, ठीक। तो they are accessory pigments and make photosynthesis more efficient by absorbing different wavelengths of light which are actually not absorbed by chlorophylls. फिर जो कैरोटिनॉइड्स हैं बच्चों उनको हम दो ग्रुप में डिवाइड कर सकते हैं, carotenes and xanthophylls. Carotenes orange coloured, yellow colour होते हैं ज़ैंथोफिल्स। इनका general formula C forty H fifty six empirical formula मिलेगा, ठीक है। इसी में ऑक्सीजन जोड़ दी जाए तो ज़ैंथोफिल्स बन जाते हैं। फॉर एग्जांपल ये लूटीन का जो येलो कलर पिगमेंट होता है बच्चों उसका फॉर्मूला है C forty H fifty six O two. Carotenes तीन कैटेगरी में और फर्दर हम सब डिवाइड कर सकते हैं, alpha carotene, beta carotene, gamma carotene. जो बीटा कैरोटीन अल्टीमेटली यही विटामिन ए बनाता है बच्चों, है ना, जो हमारी आंखों के लिए भी जरूरी होता है, आंखों के पिगमेंट्स के लिए भी जरूरी होता है। टोमेटो का जो लाल कलर होता है that is because of lycopene, again it is a carotene बच्चों, है ना। और ब्राउन एल्गी में पिगमेंट मिलता है fucoxanthin, which is an example of xanthophyll. आगे बात समझ में, ये इंपॉर्टेंट नोट है जो अभी मैंने आपको बताया था कि जो बीटा कैरोटीन है, तीन जो टाइप होते हैं कैरोटीन के, उनमें से जो बीटा कैरोटीन है बच्चों वो विटामिन ए का प्रीकर्सर होता है। कोई बात नहीं बेटा, अनन्या अनन्या को कल पेट्रियोटिक फंक्शन में पार्ट लेना है स्कूल के, तो वो कल का सुबह का सेशन अटेंड नहीं कर पाएगी। देखेंगे काफी बच्चों की कल सुबह के सेशन के लिए ये आई है रिक्वेस्ट, जैसे सोनाली की भी रिक्वेस्ट थी कि सर उसको भी मार्च पास्ट में पार्टिसिपेट करना है, तो कल सुबह के सेशन में पार्टिसिपेट नहीं कर पाएगी। तो देखते हैं, या तो उसको रीशेड्यूल करते हैं सुबह की जगह, या तो पॉसिबल होगा तो अपन उसको शाम को रीशेड्यूल कर लेंगे, है ना। आपको जो भी होगा इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी बच्चों, ऐप पे भी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी और आपको व्हाट्सएप के थ्रू भी स्पेसिफिकली और टेलीग्राम ग्रुप के ऊपर भी नोटिफिकेशन मिल जाएगा, मैसेज मिल जाएगा। लास्ट ग्रुप ऑफ पिगमेंट्स जो बच्चों आज के लेक्चर में हमें देखते हैं, they are phycobilins.
They are mainly found in red algae and blue green blue green algae, है ना। शुरुआत में मैंने आपको बता दिया था हायर प्लांट्स के अंदर ये देखने को नहीं मिलते हैं, ये एल्गी में मिलेंगे। एल्गी में भी रेड एल्गी प्लस साइनोबैक्टीरिया यानी कि ब्लू ग्रीन एल्गी में भी देखने को मिलते हैं, ठीक है। दोनों ही तरह के ऑर्गेनिजम्स में आपको मिलेंगे, but not in higher plants. तो रेड एल्गी और blue green algae that is cyanobacteria में मेनली देखने को मिलते हैं बच्चों आपको। वाटर सोल्यूबल है, स्ट्रांगली एसोसिएटेड विद प्रोटीन्स, ये प्रोटीन्स को अपने साथ जोड़ के बाइंड करके रखते हैं, इसलिए इनको बिली प्रोटीन्स भी कहते हैं। तीन तरह के होते हैं, इसमें सिर्फ डायरेक्ट आपसे कलर पूछा जाता है। फाइकोसाइनिन, साइनोवर्ड जहां भी आ जाएगा ब्लू होता है बच्चों। फाइको इरिथ्रोवर्ड, इरिथ्रोसाइट्स आरबीसीज को बोलते हैं, इरिथ्रोवर्ड जहां भी आ जाएगा red colour. And allophycocyanin light blue colour का होता है। अगेन साइनिन आ रहा है बच्चों यहाँ पर, लेकिन लाइट ब्लू कलर का होता है। तो ये तीन वेरिएंट्स हमें याद रखने हैं फाइकोबिलिन्स के। फाइकोबिलिन्स अगेन रेड एल्गी और ब्लू ग्रीन एल्गी में वही काम कर रहे हैं जो हायर प्लांट्स के अंदर कौन कर रहा था, कैरोटिनॉइड्स कर रहे थे, एसेसरी पिगमेंट्स का, शील्ड पिगमेंट्स का काम करते हैं बच्चों, ठीक है। Last but not the least, ये वर्ड आपसे कई बार पूछा जाता है बच्चों, फाइटोक्रोम, और बच्चे कंफ्यूज होते हैं इसमें। आपको क्या याद रखना है, फाइटोक्रोम एक तरह का बिली प्रोटीन ही है बच्चों, एक तरह का फाइकोबिलिन डेरिवेटिव ही है जो प्रोटीन के साथ जुड़ा हुआ है। ये एंजियोस्पर्म्स में मिलता है। वैसे तो हमने क्या बोला, फाइकोबिलिन हायर प्लांट्स में नहीं मिलते, बट ये एक डेरिवेटिव मिलता है एंजियोस्पर्म्स में, और इसका रोल होता है बच्चों जर्मिनेशन और फ्लावरिंग में। क्यों? क्योंकि ये लाइट को डिटेक्ट करने में मदद करता है प्लांट्स को। तो फाइटोक्रोम पे इससे ज़्यादा आपसे नहीं पूछा जाएगा। कई बार इस टर्म के ऊपर स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है या किसी क्वेश्चन में इससे रिलेटेड एक आध स्टेटमेंट आ जाते हैं, आपको नहीं पता होता तो फिर आप कंफ्यूज हो जाते हो कि मेरे को फाइटोक्रोम के बारे में नहीं पता, अब इसको मैं एक्सक्लूड करूँ या नहीं करूँ। तो फाइटोक्रोम के बारे में अभी मैंने जो आपको इन्फॉर्मेशन दी आपको याद रखनी है। तो I hope आज के लेक्चर में भी मजा आया होगा बच्चों। जैसे कि हम हर लेक्चर का कंसेप्चुअली पढ़ते हैं, कोशिश ये रहती है हर चीज रटाने की जगह आपको पहले समझाऊं और फिर उसको याद करवाऊं बच्चों। आगे भी इस तरह से जर्नी कंटिन्यू रहेगी। आज के लेक्चर में इतना ही। कल रिपब्लिक डे है, happy Republic Day in advance. और कल का जो बहुत इंपॉर्टेंट सेशन है, super twenty five most important M C Qs of body fluids and circulation, attend करना ना भूलें। अभी जो शेड्यूल है सुबह आठ बजे के लिए शेड्यूल्ड है, ninety nine point nine percent हम उसी टाइम पे लेंगे, क्योंकि कल फिर और भी कुछ मेरे एंगेजमेंट्स हैं, सर्जरीज एंड ऑल फंक्शंस भी हैं जिनको अटेंड करना है, जिसके कारण हो सकता है फिर शाम को अपन वो सेशन नहीं कर पाए। बाकी वैसे अभी जो सेशंस हुआ करेंगे बच्चों एमसीक्यूज के, ये अपन शाम के समय ही शेड्यूल करेंगे। कल स्पेसिफिकली मैंने जानबूझ के सुबह कराया क्योंकि हो सकता है कि शाम को समय ना मिले, ठीक है। तो this is all in this lecture from your friend, mentor and motivator Doctor Anshuman signing off. Thank you बच्चों।